Hello everyone, welcome back to homework corner. I hope you all are safe and healthy. आज मैं आपके साथ discuss करूँगे maths worksheet का part 2, part 1 मैं already upload कर चुकी हूँ. अगर आपने नहीं देखा तो link description box में है, बाकि आपको end screen पे भी मिल जाएगा, आई बटन में भी आपको इसका link मिल जाएगा, इसके अलावा आप मुझे मेरे Instagram और Facebook page पर भी follow कर सकते हैं. तो चलिए वीडियो को शू करते हैं, हमारा first question है fill in, देखें यहाँ पे अबाकिस दिया हुआ है, और हमें बताना है कितने 10s और 1s हुए हैं, तो देखें यह हमारा 1s place होता है, यह 10s place है, तो 1s place में हमारे कितनी बीर्ट हैं, 4, तो 1s पे आजाएगा 4, 10 पे कितनी है, 1, 2, 3, 4, 5, तो यहाँ पे आजाएगा 5 10s, 4 1s, तो कितने हो गए हमारे यह, 54, कितने हो गए 54, इसी तरीके से यहाँ पे देखें, 10s पर कितने हैं, बीर्ट हैं 2, और 10s place पे है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, six tens है और two ones है तो कितने हो गई है sixty two इसी तरीके से next question देखिए ones पे कितना है ones जो हमारा एबाकस है वहां पर जो ones का place है उस पर कितनी birds है one two three four four ones है और three tens है तो total यह नमबर कितना हो गया thirty four अब देखिए यहां पे कोई भी birds नहीं है इसका मतलब ones पे हमारा क्या आजाएगा zero और ten पे three birds है तो यहां पे आजाएगा three यानके three tens zero one यानि कि हो गया thirty ठीक है अब देखिए next question fill in the number before twenty three जो number है twenty three से पहले क्या आएगा हमारा twenty two the number after thirty nine thirty nine के बाद क्या आता है forty ninety seven ninety seven is between ninety six जो ninety seven है वो किसके बीच में आता है ninety six और ninety eight the number after is forty three यानके किसके बाद forty three आता है forty two के बाद अब question number third है हमारा fill in the digit in once place of twenty seven is देखिए क्या कहा है the digit in once place of twenty seven जो twenty seven है वहाँ पे once place पे कौन से digit है तो यह हमारा once होता है और यह ten तो once पे है हमारी seven digit कौन से digit है seven है and its place value is जो seven है उसकी place value क्या होगी seven होगी देखिए once place पे जो भी कोई number होता है उसकी place value वही होती है जो की वो number होता है the place value of eight in ninety eight is देखिए eight की place value 98 में कितनी होगी eight and the place value of nine in ninety eight is 90 ठीक है 98 में nine की place value क्या होगी 90 the digit in the 10th place of 18 is देखिए 18 में 10th place पे कौन से digit है one and the place value of sorry and its place value is 10 तो इसकी place value कितनी होगी 10 कैसे देखिए one की place value बताएंगे तो मैं यह देखना होगा कि कौन से place पे यह 10 place पे है तो इसको 10 से multiply करा दीजी होगे ने 10 और इसी तरीके से अगर eight की place value निकालनी हो तो अब क्या करेंगे eight लिखेंगे और यह once place पे है तो इसको one के साथ multiply करा दीजी इस तरीके से भी हम place value निकालना सिखा सकते हैं in 36 the place value of 3 36 में place value 3 की क्या होगी 30 the digit in the 10th place of 27 is देखे 27 में 10th place पे कौन से digit है 2 कौन से digit है 2 right in ascending order from smallest to largest हमें क्या करना है जो नंबर छोटा है उससे बड़े नंबर की तरफ लिखना है तो देखे यहां पे सबसे छोटा नंबर कौन सा है हमारा 67 उसके बाद है 76 उसके बाद 86, 88 and 97 ओके पार्ट B में देखे सबसे छोटा है हमारा 18 ठीक है उसके बाद है हमारा 26 फिर हमारा 34, 46 and 54 4, next में देखे हमारा सबसे छोटा नंबर है 13, 14, 16, 90 and 20 इसमें देखे सबसे छोटा है पहले 10 उसके बाद हमारा 30, 40, 50 and 60 ठीक है next question है write in descending order यानि के from largest to smallest बड़े नंबर से छोटे की तरफ लिखना है तो देखे हैं यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर हमारा है 57 उसके बाद 38, 32 and 26 ठीक है next question में देखे सबसे बड़ा 79 उसके बाद 63, 59 and फिर आ जाएगा हमारा 49 यहाँ पर देखे सबसे बड़ा है हमारा 29 तो आप इसे cruise भी कर सकते हो बच्चों को सिखाने केलके 29 हो गया अब इन तीनों नंबर में देखो सबसे बड़ा कौन सा है 26 अब यह भी हो गया अब इन दोनों नंबर में 19 यह भी हो गया तो लास्ट रह गया 16 इस वाली में देखे सबसे बड़ा है 20 उसके बाद 18 15 और 3 यह थे हमारे descending order ठीक है सो आज की वीडियो में सिफ इतना ही अगर आपको यह पसंद आती तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए और कमेंट शेशे में में ज़रू बताएं आपको यह वीडियो कैसी लगी मिलेंगे नेक्स्ट वरक्षीट के साथ